हमारा जो नेक्स्ट लॉजिकल फंक्शन है वो है and फंक्शन। हम पहले लॉजिकल फंक्शन जो ज़्यादा ज़रूरी हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद हम नेक्स्ट ग्रुप की तरफ चलते हैं। लॉजिकल फंक्शन and जो है इसको ज़रा थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा, ये and किस तरह से काम करता है। ये बेसिकली and फंक्शन जो है ना, ये आपको उसी सूरत में वैल्यू ट्रू रिटर्न करता है अगर आपके तमाम लॉजिकल टेस्ट जितने भी आपने उस फंक्शन के अंदर लिखे हुए हैं वो ट्रू हों। मैंने यहाँ पर दो टेस्ट लिखे हैं, टेस्ट ए और टेस्ट बी। अब मैं कहता हूँ टेस्ट ए का रिजल्ट ट्रू आ गया, जिस तरह हम इफ़ में यूज़ करते थे, लास्ट फंक्शन जो हमने पढ़ा था इफ़ का, उसमें लॉजिकल टेस्ट होता था, वो या ट्रू होता था या फॉल्स होता था। तो अगर ये दो हमने वहाँ पर हमने सिंगल लॉजिकल टेस्ट किया था, यहाँ पर दो लॉजिकल टेस्ट कर दिए। अब ये दोनों ट्रू हो गए हैं तो फिर तो ये हमारा जो रिजल्ट है ये भी ट्रू ही आएगा। लेकिन अगर ए ट्रू है और बी फॉल्स है तो रिजल्ट and के केस में फॉल्स आएगा, और अगर ए फॉल्स है और बी ट्रू है तो फिर भी फॉल्स आएगा। जब दोनों ही फॉल्स हैं तो फिर तो डेफिनेटली फॉल्स ही रिजल्ट आएगा। अब हम इसका ना एक टेबल बना लेते हैं और उसको डिस्कस कर लेते हैं उसी तरह से जिस तरह लास्ट टाइम हमने किया था। अब टेबल हमारा क्या होगा, आ, हमने लिखा सब्जेक्ट ए और सब्जेक्ट बी। स्टूडेंट्स हम वही ले लेते हैं, अली और हमज़ा, अली एंड हमज़ा। और सब्जेक्ट ए में सेवेंटी फाइव एंड सेवेंटी और सब्जेक्ट बी में एटी एंड एटी फाइव। तो हमने एक चेक ये कर लिया कि हमारे पास सब्जेक्ट ए में अली के मार्क्स ज़्यादा हैं और सब्जेक्ट बी के अंदर हमज़ा के मार्क्स ज़्यादा हैं। अब हम लॉजिकली चेक ये करते हैं कि अगर दोनों सब्जेक्ट के अंदर अली के मार्क्स ज़्यादा हैं तो हमें ट्रू रिटर्न कर दो, अदरवाइज हमें फॉल्स रिटर्न कर दो। हम ये लिखेंगे is equal to and logical test one. Logical test one क्या था, Ali is greater than Hamza, फिर कॉमा देंगे, दूसरा लॉजिकल टेस्ट लिखेंगे Ali is greater than Hamza. ये दो हमने लॉजिकल टेस्ट लिख दिए। हमने ये चेक कर लिया कि अगर अली के मार्क्स हमज़ा से ज़्यादा हैं तो रिजल्ट हमारा ट्रू आ जाएगा, और अगर कोई एक कंडीशन भी फॉल्स हो जाती है, अब ये देखें ये फॉल्स हो गया, इसको मैं थोड़ा सा हाईलाइट कर देता हूँ ताकि हम वन बाय वन सारे लॉजिकल टेस्ट इसके ऊपर अप्लाई करें।
ये, और इसको यहाँ पे मर्ज कर देते हैं। ये बाय the way merging भी मैंने आपको बेसिक लेवल में सिखाई थी। अच्छा जी, ये फॉल्स हो गया। हमारा टेस्ट क्या था कि अली के मार्क्स दोनों सब्जेक्ट में हमज़ा से ज़्यादा हैं तो ट्रू आएगा, अदरवाइज फॉल्स आएगा। हम यहाँ पे ज़रा इसको चेक कर लें, इसको दोनों में इसके मार्क्स ज़्यादा कर गए, लॉजिकल टेस्ट हमारा ट्रू आया है। अगर हम किसी एक में इससे मार्क्स इक्वल करते हैं या कम करते हैं तो हमारा लॉजिकल टेस्ट एक फेल हो जाता है और एक फेल होने की वजह से and का रिजल्ट भी फॉल्स हो जाता है। और अगर दोनों डेफिनेटली फेल होंगे तो फिर तो फॉल्स ही रहेगा। सिर्फ एक केस जो हमने पहले सर रीड किया था कि तमाम लॉजिकल टेस्ट हमने दो के ऊपर ट्राई किया, तीन के ऊपर भी आप ट्राई करें, चार पे करें, पाँच पे करें, मल्टीपल लॉजिकल टेस्ट के ऊपर अप्लाई करें, लेकिन अगर तमाम लॉजिकल टेस्ट ट्रू होंगे तो वैल्यू जो रिजल्ट है वो ट्रू आएगा, और अगर कोई एक लॉजिकल टेस्ट भी फॉल्स हो जाता है तो इसका रिजल्ट फॉल्स हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट लॉजिकल फंक्शन है वो और फंक्शन है। जिस तरह and हमने देखा इसी तरह से और है, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे से आ, मिलते जुलते हैं इसलिए हम उसको भी डिस्कस कर लेते हैं। अब इसी टेबल के अंदर हम और डाल लेते हैं। और मैं एक बड़ी सिंपल सी चीज़ याद रखें कि और के केस में, और लॉजिकल टेस्ट के केस में आपकी आपका कोई एक लॉजिकल टेस्ट जो है वो ट्रू होना या पास होना ज़रूरी है। जैसे अगर आप देखें तो यहाँ पर ए भी ट्रू है, बी भी ट्रू है, तो और का रिजल्ट जो है वो ट्रू ही आएगा। यहाँ पर ए ट्रू है, बी फॉल्स है, लेकिन चूंकि हमें एक दफ़ा ट्रू मिल गया है तो यहाँ पर भी रिजल्ट ट्रू ही आएगा। यहाँ पर भी अगर आप तीसरे केस में देखें, ए में फॉल्स है, बी में ट्रू है, तो रिजल्ट ट्रू आएगा। लेकिन अगर दोनों लॉजिकल टेस्ट या तमाम लॉजिकल टेस्ट फेल हो जाते हैं तो फिर हमारा रिजल्ट जो है वो फॉल्स आएगा। तो ये फ़र्क है ए एंड और में। and में याद रखने की चीज़ ये है कि तमाम के तमाम लॉजिकल टेस्ट पास होंगे तो रिजल्ट ट्रू आएगा, और के केस में कोई एक लॉजिकल टेस्ट पास हो जाता है तो रिजल्ट ट्रू आएगा। अब इसको भी हम ज़रा इसी फार्मूला को उठाते हैं और यहाँ पर ले आते हैं, और ये जो हमने टेबल ड्रॉ किया था इस टेबल को भी ज़रा नीचे ले आते हैं ताकि हमारा फार्मूला ऑटोमेटिकली लिंक हो जाए। अच्छा, हमने टेबल ऊपर डाल दी है। यहाँ पे जो फार्मूला है इसमें and को रिप्लेस करना है आपने और के साथ, बाकी इसका सिंटैक्स सेम है।
Logical test one, logical test two, three. अब यहाँ पर अगर देखें तो ये दोनों कंडीशंस फॉल्स आ रही हैं। कंडीशन क्या हमने लगाई, और C eighteen is greater than D eighteen. यहाँ पर अगर आप फार्मूला बार के अंदर देखें ना तो ये आपको फार्मूला नज़र आ रहा होगा। सी एटीन में है अली के मार्क्स और डी में है हमज़ा के मार्क्स। तो हमने दोनों केसेस में हमज़ा के मार्क्स अगर ज़्यादा हैं तो हमें ये ट्रू रिजल्ट दे, अदरवाइज फॉल्स दे। तो ये दोनों चूंकि इक्वल थे इसलिए उसने फॉल्स दे दिया। हमने दोनों कंडीशन फॉल्स करके देख ली। अब हम कोई एक कंडीशन ट्रू करते हैं, यहाँ पर हम सेवेंटी वन कर देते हैं, ये ट्रू हो गया, हालांकि दूसरी कंडीशन अभी तक फॉल्स ही है। अच्छा चलें इसको हम रिवर्ट करते हैं और यहाँ पर कंडीशन चेंज करते हैं, ये फिर भी ट्रू हो गया। अभी भी सिर्फ एक कंडीशन इसकी ट्रू है, और अगर ये दोनों कंडीशन ट्रू हो जाती हैं तो फिर तो डेफिनेटली है ही ट्रू। तो फॉल्स सिर्फ उसी केस में आएगा जब दोनों कंडीशंस जो हैं वो फॉल्स हो जाएंगी। तो ये एक बहुत ही सिंपल सा फार्मूला था and और यूज़ इसका बहुत ज़्यादा है Excel में, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको अच्छी तरह से प्रैक्टिस कर लें और अगर कोई चीज़ समझ में ना आए तो आप कमेंट्स में मुझसे पूछ सकते हैं।
दोस्तों, W three skill set आपका अपना यूट्यूब चैनल है, इसे सब्सक्राइब करें ताकि आपका और हमारा साथ हमेशा के लिए कायम रहे।